नबश्कार दोस्तों आपको श्वागत करते हैं जहां दोस्तों इस वक्त की बड़ी घबर आयोध्या राम मंदर को लेकर ब्रेकिंग नीज यहां पर निकल कर आ रही है आयुद्या राम मंदर को लेकर जो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला था उसको अब चैलेंज करने जा रहे हैं यहाँ पर मुस्लिम परसनल लोगोड जो है वो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो है उसको चैलेंज यहाँ पर करेंगे जी हाँ दोस्तों लग रहा था कि राम मंदर को लेकर जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है और तीन महीने के अंदर एक वहवे राम मंदर का निरमान होगा और उसमें राम ललाव राजमान होंगे ले उसको लेकर अभी अभी बड़ी कब अभी की परसनल लोबोर्ट ने कहा है कि आयोध्या में हमें वह जमीन नहीं चाहिए जो यहाँ पर सुप्रीम कोट ने यहाँ पर दी है जा दोस्तों इस बड़ी कॉनफरेंस में कई बड़ी बात यहाँ पर सामने आई है जानेंगे कि करक परसनल लोबोर्ट की बैटक के बाद यहाँ पैसला लिया गया है कि बोर्ट की तरफ से पुनर याचिका दायर की जाएगी जा दोस्तों पुनर याचिका का नियम है और इसी नियम का फायदा लेकर अब मुस्लिम पक्षिक बाफर से सुप्रीम पोर्ट के जो फैसला है उस बड़ा कदम यहाँ पर मुस्लिम पक्ष के दुआरा है कि हमें जो सुप्रिम कोट ने पांच एकड जमीन देने का फैसल लिया है तो वो जमीन जो है वो मजजद के लिए कहीं और नहीं चाहिए वलकि जो यहाँ पर मंदिक ट्रेश्ट के लिए जो जमीन है उसी जमीन की मांग यहाँ पर करते नजर आ रहे हैं आल इंडिया मुस्लिम परसनल लो बोर्ट के सदस्ट सेयद यहाँ पर कौसिन रसूल इलियास ने कहा है कि बोर्टtat नãyayoddia केस में सुप्रिम कोर्ट के फैसले के बाद पुनरयाची का दायर करने का फैसले लिया गया है वह जमियतु लेमल हिन्म के अध्यक सरदम consecutive ने कहा है суपीज़ी पुनर याजिका करना हमारा हग है। और मदनी ने का है कि हमें पता है कि सुप्रिम कोर्ट में पुनर याची का 100% हो जाएगी लेकिन पुनर याची का दाकिल करना हमारा अधिकार है हमें इसका इसका इस्तुमाल करना चाहिए इसके अलावा यहाँ पर AIMPLV की जो बैठक हुई है उसमें यहाँ पर जमीन की पेसकस को कबूल नहीं करने की बात कही जादी थी जो सुप्रिम कोर्ट ने पांच एकर जमीन का फैसला यहाँ पर मुस्लिम पक्ष के लिए दिया था कि पांच एकर जमीन उनको दी जाएगी म मज़ित के लिए पांच एकर जमीन देने का फैसला किया था मुम्ताज PC कोलिस से निगल गए जहां और इंडिया मुस्लिम पसनल लोगोर्ट ने आधिया के फैसले पर चर्चा करने के लिए एक बैठक आयजित की थी पांच वा जो बड़ा फैसला था आधिया पर सुप्री अबीसी का जो इसके अलाबा अज़ुदिन अबीसी का वयान भी आपने सुना हुआ हुआ जिसमों उन्होंने साब तरु का है कि हमें पांच एकर जमीन फैरात में नहीं चाहिए बलकि मज़ित जहां पहले थी वहीं पर बनाई जाएगी और जफराब जिलानी दी जन्डे सुप्रिम कोड के फैसले के खिलाब कुनर याचिका लगाई जाए या नहीं मज़ित के लिए पांच एकर जमीन सुखार की जाए या नहीं तो यह बड़ा फैसला यहां पर लिया गया है कि पांच एकर जमीन यहां पर सुखार नहीं है और यहां पर जो यहां पर वो यहाँ पार दार की जाएगी तो यह आयोद्या मामले को लेकर एक बड़ा फैसला यहाँ पर मुस्लिम पक्षिने लिया है तो अगर आप आयोद्या में राम मंदरी एक भब निर्मान हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रू कर देजिए और अगर आपने चैनल को सुस्क्राइब नहीं किया तो कर लिजे ताकि आने वाली जानकाने का नौई रिप्षिन आपको टाइम दा मिलता रहे चलिए मत तो एक नई वीडियो फिशाथ परम लेंगे आपका नीशोगो जहें जवारू